दोस्तों, आज अमेरिका के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फ्लेशन का डेटा आ चुका है। बहुत सारे लोग कोर इन्फ्लेशन को लेके परेशान थे और वो हमें लगातार बता रहे थे कि कोर इन्फ्लेशन नीचे नहीं आएगा, लेकिन हमने आपको हमारे वीडियो से ये लगातार बताया था कि इन्फ्लेशन के साथ कोर इन्फ्लेशन के अंदर भी एक बहुत ही अच्छी गिरावट आएगी आने वाले महीनों में। आप देख सकते हो मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था कि कोर इन्फ्लेशन ये महीने पाँच परसेंट पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में कोर इन्फ्लेशन आया है चार पॉइंट अस्सी परसेंट पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से भी नीचे कोर इन्फ्लेशन आया है, जो गोल्ड सिल्वर के लिए पॉजिटिव है और डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव है। पिछले महीने यानी कि जून 2023 में कोर इन्फ्लेशन आया था पाँच पॉइंट तीस परसेंट पे और ये जुलाई 2023 के अंदर कोर इन्फ्लेशन आया है चार पॉइंट अस्सी परसेंट पे, यानी कि आप देख सकते हो ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट की एक बड़ी गिरावट कोर इन्फ्लेशन के अंदर आई है, जो हमने आपको हमारे वीडियो से लगातार बताई थी। हमें लगता है कोर इन्फ्लेशन आने वाले महीनों में और नीचे जाएगा। जुलाई 2023 में कोर इन्फ्लेशन 4.80 परसेंट पे आने के कारण आप देख सकते हो अभी अमेरिका के अंदर इंटरेस्ट रेट भी कोर इन्फ्लेशन से ज़्यादा हो चुके हैं। अमेरिका के अंदर अभी इंटरेस्ट रेट चल रहे हैं 5.25 परसेंट पे और उसी समय पे कोर इन्फ्लेशन आया है 4.80 परसेंट पे, और इस वजह से हमें लगता है कि फेडरल रिजर्व इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से खुद को रोक सकता है। दोस्तों, कोर इन्फ्लेशन के साथ ही बहुत ही महत्वपूर्ण डेटा आया है इन्फ्लेशन का। हमने हमारे जून 2023 के हर एक वीडियो में आपको बताया था अमेरिका के अंदर इन्फ्लेशन आ सकता है 3.50 परसेंट पे, लेकिन बहुत सारे लोगों को हमारे ये एनालिसिस के ऊपर भरोसा नहीं था और उन्होंने वो कमेंट के द्वारा भी हमें बताया था। दो दिन पहले ये सर्वे आया कि अमेरिका के अंदर इन्फ्लेशन आ सकता है 3.10 परसेंट पे, लेकिन दोस्तों आप देख सकते हो मार्केट के एक्सपेक्टेशन से भी इन्फ्लेशन कम आया है। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था कि अमेरिका के अंदर इन्फ्लेशन आएगा 3.10 परसेंट पे, लेकिन एक्चुअल में इन्फ्लेशन आया है तीन परसेंट पे। दोस्तों अभी आप ही सोचो, अमेरिका के अंदर इंटरेस्ट रेट खड़े हैं 5.25 परसेंट पे उसी समय पे जुलाई 2023 में इन्फ्लेशन आया है तीन परसेंट पे, यानी कि इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन के बीच में 2.25 परसेंट का बहुत ही बड़ा गैप बन चुका है। और इसीलिए हमें लगता है कि इंटरेस्ट रेट जुलाई 2023 के मीटिंग में नहीं बढ़ेंगे। अब आप ही सोचो इंटरेस्ट रेट बढ़ सकते हैं कि नहीं। अमेरिका के अंदर फेडरल रिजर्व की मीटिंग है 25 से 26 जुलाई को, यानी कि 26 जुलाई 2023 को हमें पता चल जाएगा कि फेडरल रिजर्व इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है कि नहीं। लेकिन दोस्तों, हमारा एनालिसिस हमें यही बता रहा है कि कोर इन्फ्लेशन और इन्फ्लेशन के अंदर एक बहुत ही बड़ी गिरावट आई है जो फेडरल रिजर्व को जुलाई 2023 में इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने में रोकेगी। उसी तरह से हमें ये भी लगता है कि ये पूरे 2023 में इंटरेस्ट रेट अभी नहीं बढ़ेंगे और पूरी पॉसिबिलिटीज़ है कि जुलाई 2023 के बचे हुए महीनों में हमें इंटरेस्ट रेट कट भी मिल सकता है। इन्फ्लेशन का बहुत ही महत्वपूर्ण डेटा आने के बाद आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बड़ी गिरावट आई है। लेकिन दोस्तों, आपको ये समझना पड़ेगा कि ये डेटा आने से तीन दिन पहले से ही डॉलर इंडेक्स ने राइजिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकडाउन दिया था और तभी से डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बड़ी गिरावट आ रही है। यानी कि ये लगातार पांचवा दिन है जब डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बड़ी गिरावट आई है। डॉलर इंडेक्स के लिए अभी सबसे महत्वपूर्ण लेवल है सौ पॉइंट अस्सी डॉलर का। अगर डॉलर इंडेक्स वीकली चार्ट के ऊपर सौ पॉइंट अस्सी डॉलर के नीचे क्लोजिंग देता है तो डॉलर इंडेक्स में ब्रेकडाउन कंफर्म हो जाएगा और उस वजह से आने वाले हफ्तों में डॉलर इंडेक्स के अंदर गिरावट और बढ़ सकती है, जो गोल्ड सिल्वर के लिए पॉजिटिव होगी। इन्फ्लेशन का डेटा आने के बाद आप देख सकते हो सिल्वर ने 23.10 डॉलर के ऊपर एक बड़ा ब्रेकआउट दिया है। लेकिन दोस्तों, आज की क्लोजिंग बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज की क्लोजिंग की तरह ही हमें लगता है ये हफ्ते की भी क्लोजिंग बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी सिल्वर के लिए। सिल्वर अगर 23.10 डॉलर के ऊपर ये हफ्ते में एक बड़ी क्लोजिंग देता है तो सिल्वर के अंदर ब्रेकआउट कंफर्म हो जाएगा और उसके बाद सिल्वर के अंदर एक बड़ी तेजी की शुरुआत यहाँ से हो सकती है। इंडिया के अंदर हमने आपको क्लियरली बताया था सत्तर हज़ार दो सौ पचास ये ब्रेकआउट लेवल है और सिल्वर आप देख सकते हो ये लेवल के ऊपर ही है और सिल्वर के अंदर अभी तेज़ी बहत्तर हज़ार रुपये के ऊपर निकल चुकी है।
हमने आपको हमारे वीडियो से ये लगातार बताया था कि सिल्वर की गिरावट के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और उसके लिए हमने आपको लेवल्स बताए थे तिहत्तर हज़ार सात सौ पचास, जहाँ पर आप थर्टी परसेंट कैपिटल लगा सकते थे, फिर बहत्तर हज़ार जहाँ पर आप थर्टी परसेंट और लगा सकते थे, और फिर सत्तर हज़ार जहाँ पर आप थर्टी परसेंट और लगा सकते थे। अगर किसी ने हमारे ये लेवल्स के अनुसार इन्वेस्ट किया है तो उसका सिल्वर के अंदर एवरेज खरीदारी का कीमत होगा इकहत्तर हज़ार नौ सौ सोलह रुपये और अभी सिल्वर काम कर रहा है बहत्तर हज़ार दो सौ रुपये के ऊपर, यानी कि दोस्तों हमारे बाइंग प्राइस के ऊपर सिल्वर आ चुका है। दोस्तों हमारे बहुत सारे लोगों ने हमें बताया था कि हमें सिल्वर के अंदर लॉस हो रहा है। हम उन सारे लोगों को बताना चाहेंगे कि आपकी खरीदारी की कीमत आ चुकी है तो आप यहाँ पर निकल सकते हो, अगर आपका नज़रिया कम से कम नौ से बारह महीने का नहीं है, क्योंकि दोस्तों हमने आपको सिल्वर के अंदर जो भी टारगेट्स दिए हैं वो नौ से बारह महीने के लिए है और डेढ़ से दो साल के लिए है। तो अगर आप इतने महीने या फिर साल नहीं रुक सकते हो तो आप अभी भी सिल्वर से निकल सकते हो। इंटरनेशनल मार्केट में गोल्ड एक हज़ार नौ सौ पैंतीस डॉलर के ऊपर निकल चुका है, जो हमारा ब्रेकआउट लेवल है। लेकिन जैसे कि हमने आपको सिल्वर के लिए बताया है कि आज की क्लोजिंग ही नहीं तो ये हफ्ते की क्लोजिंग भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो अगर गोल्ड एक हज़ार नौ सौ पैंतीस डॉलर के बहुत ऊपर एक अच्छी क्लोजिंग देता है, यानी कि बड़ा ब्रेकआउट ये हफ्ते देता है, तो गोल्ड के अंदर आने वाले हफ्तों में नई तेज़ी की शुरुआत होगी। नीचे की तरफ गोल्ड के लिए अभी महत्वपूर्ण सपोर्ट है एक हज़ार आठ सौ तिरानवे डॉलर का। हम आपको लगातार बता रहे थे एक हज़ार आठ सौ तिरानवे डॉलर के ऊपर गोल्ड जब तक है, हमें लगता है एक हज़ार नौ सौ पैंतीस डॉलर को वो ऊपरी तरफ तोड़ सकता है। तो हमें अभी ध्यान रखना है गोल्ड की ये हफ्ते की क्लोजिंग का। ये हफ्ते की क्लोजिंग एक हज़ार नौ सौ पैंतीस डॉलर के ऊपर आनी चाहिए, लेकिन दोस्तों ये थोड़ी ऊपर आनी चाहिए, यानी कि एक बड़ा ब्रेकआउट हमें क्लियरली दिखना चाहिए। इंडिया के अंदर हमने आपको सिल्वर की तरह ही गोल्ड में बताया था कि हमारा नज़रिया ये गिरावट के अंदर सिर्फ खरीदारी का है। हमने आपको खरीदारी के लिए पहला लेवल बताया था उनसठ हज़ार नौ सौ का, जहां पर आप ट्वेंटी परसेंट कैपिटल लगा सकते थे।
दूसरा लेवल बताया था उनसठ हज़ार दो सौ का, जहां पर आप बीस टका कैपिटल और लगा सकते थे। और तीसरा लेवल बताया था अट्ठावन हज़ार चार सौ का, जहां पर आप तीस टका कैपिटल और लगा सकते थे। अगर आपने हमारे बताए हुए लेवल्स के ऊपर खरीदारी की है तो आपकी एवरेज खरीदारी की कीमत है उनसठ हज़ार सत्तावन रुपये की। और अभी इंडिया के अंदर गोल्ड काम कर रहा है उनसठ हज़ार पैंतीस रुपये के पास, यानी कि दोस्तों हमारे एवरेज खरीदारी के पास गोल्ड अभी आ चुका है। हम आपको फिर से एक बार क्लियरली बताना चाहेंगे कि अगर आप गोल्ड की इन्वेस्टमेंट के अंदर अगले नौ से बारह महीने या फिर डेढ़ से दो साल रुक नहीं सकते तो अभी निकल सकते हो, क्योंकि दोस्तों गोल्ड के अंदर जो ये तेज़ी बनेगी या फिर सिल्वर के अंदर भी जो ये तेज़ी बनेगी वो सीधी लाइन में तो नहीं बनने वाली, इसके अंदर अप्स एंड डाउन्स भी आएंगे। तो अगर आप नौ से बारह महीने या फिर डेढ़ से दो साल इंतज़ार नहीं कर सकते तो आप अभी निकल जाए, यही आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो ये वीडियो का सारांश ये है कि हम आपको हमारे जून 2023 के हर एक वीडियो में लगातार बताते आ रहे थे कोर इन्फ्लेशन और इन्फ्लेशन के अंदर एक बड़ी गिरावट आने वाली है और उस वजह से हमें लगता है फेडरल रिजर्व जुलाई 2023 के मीटिंग में इंटरेस्ट रेट को नहीं बढ़ाएगा। आपने देखा कोर इन्फ्लेशन, उसी तरह से इन्फ्लेशन के अंदर एक बड़ी गिरावट आ चुकी है और हमें लगता है फेडरल रिजर्व इंटरेस्ट रेट को जुलाई 2023 में नहीं बढ़ाएगा। उसी तरह से हमने आपको ये भी बताया है कि पॉसिबिलिटीज़ यही है कि बचे हुए महीनों में भी इंटरेस्ट रेट ना बढ़े, उससे उल्टा इंटरेस्ट रेट कट 2023 में भी आ सकता है, जो गोल्ड सिल्वर के लिए पॉजिटिव है। दोस्तों हम आपको वीडियो ख़त्म करने से पहले फिर से एक बार बताना चाहेंगे कि सिल्वर के अंदर हमारी एवरेज खरीदारी की कीमत आ चुकी है। तो अगर आप 9 से 12 महीने या फिर अगले डेढ़ से दो साल इंतज़ार नहीं कर सकते तो सिल्वर से अभी निकल जाए। उसी तरह से गोल्ड के अंदर भी हमारी एवरेज खरीदारी की कीमत आ चुकी है। तो अगर आप अगले 9 से 12 महीने या फिर डेढ़ से दो साल इंतज़ार नहीं कर सकते तो गोल्ड के अंदर से भी आप अभी निकल सकते हो, क्योंकि गोल्ड सिल्वर के अंदर जो ये तेज़ी बनेगी उसके अंदर अप्स एंड डाउन्स तो डेफिनेटली आएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.